हेलो स्टुडेंट मैं डॉक्टर पंकर्ष तिवारी हमार यूटूब चनल एनाइटी स्कूल आफ मैथमेटिक्स में आप सभी का स्वागत है इस्टुडेंट हम डिसकस कर रहे हैं यहाँ फूरियर ट्रांसफॉर्म और फूरियर ट्रांसफॉर्म पर आज जो है यह सिक्स लेक्चर या सेवन लेक्चर जो है मैं बनाने जा रहा हूं हूं जिसमें हम डिसकस करेंगे फूरियर को साइन ट्रांसफॉर्म के बारे में तो student Fourier transform क्या होता है यह हम discuss कर चुके है inverse Fourier transform क्या होता है यह भी हम discuss कर चुके है इसके बाद student हमने discuss किया था Fourier sine transform और inverse Fourier sine transform तो वहाँ आपने सीखा था कि किस तरीके से हमें sine transform, Fourier sine transform के problems को हमें जो है solve करना होता है student आज हम discuss करेंगे Fourier cosine transform तो student यहाँ आपकी स्क्रीन पर आप देख रहे हैं कि Fourier Cosine Transform को आप रिप्रेजेंट करते हैं FCFx से student जब हमने Sign Transform पढ़ाता तो हमने यहाँ लिखाता FSFx S for Sign और C for Cosine तो आप FCFx से रिप्रेजेंट करेंगे किसो किसको Fourier Cosine को और student इसको Fcs भी गएते हैं तो यहाँ भी C for Cosine हुआ और जब हम Sign Transform की बात करते हैं तो यहाँ FsS लिख देते हैं तो यह difference है representation में आपके Sign Transform और Cosine Transform में तो इसका formula बिल्कुल सेम है Sign of the Integation Limit 0 से Infinite F of X Cos SxDx जब हम Sign Transform की बात करते हैं तो यहाँ Sign Nx होता है, Sign Sx होता है और हम Cos Transform की बात करेंगे तो यहाँ Cos Sx होगा जहाँ S is greater than आपका क्या होगा student 0 होगा तो आप Simple के बल formula याद रखें और अपनी problem में जुट जाएं आपको बहुत ही easy भी में आप problem बना सकते हैं student इसी के साथ देखें inverse Fourier cosine transform तो यह भी बिल्कुल similar है आपके sine transform से यहाँ Fx is equal to 2 upon pi sin of the integration limit 0 से infinite Fcs वहाँ हम Fss लेते थे क्योंकि वो inverse sine transform था यह cosine है तो Fcs लेंगे Cos SxDs इसको हम इस तरीके से भी लिख सकते हैं F inverse C या Fc inverse S के लिए student तो आपको inverse Fourier cosine transform निकालने के लिए आपको सबसे पहले जरुवत होगी Fcs की और Fcs हमारा होता है Fourier cosine transform मतलब Fourier cosine transform आपके पास होगा तभी आप inverse Fourier cosine transform find out कर सकते हैं तो student इन दौनों formula को हम आपको apply करके दिखाएंगे कि किस तरीके से इन formula को apply करके हमें problem solve करनी है तो यहां student हम सबसे पहले बात करेंगे problem number first की जो कि आपकी screen पर दी है find the Fourier cosine transform of Fx is equal to this इस type का एक problem हमने जो है जब हम Fourier sine transform पढ़ रहे थे तब हमने कर रखी है लेकिन आज हम एक problem और करेंगे क्योंकि यहां आपसे पूछा गया है Fourier cosine transform तो आईए देख लेते हैं इसका solution क्या होगा तो student solution का वही तरीका रहेगा सबसे पहले since we know that by the definition of Fourier cosine transform तो Fourier cosine transform की definition अभी हम आपको बता चुके है तो student आपको fx जो दिया है 0 से a में function आपका cos x है और x is greater than a जब होगा तो function आपको क्या दिया है 0 दिया है इसका मतलब यह है कि इस integral को हमें break करना पड़ेगा एक 0 से a और a से infinite में तो student यहां हमने break किया 0 से a और a से infinite तो यहां function of x cos sx dx होगा यहां भी same fx cos sx dx होगा तो student 0 से a में fx की value cos x है तो fx की जगे हमने cos x रखा यह cos sx आपका same आएगा into dx और यहां x is greater than a मतलब जब आपकी limit a से infinite d है तो function 0 है तो इस पूरी की value यहां आपकी क्या हो जाएगी 0 हो जाएगी की मैंने note down करके रखी है तो student यहां आपको integration मिल रहा है limit 0 से a cos x cos sx dx तो student आपको मालूम है कि एक formula होता है 2 cos a cos b का तो अगर हम 2 से उपर नीचे multiple कर दें उपर नीचे multiple कर दें तो यह formula बन जाएगा 2 cos a cos b का तो student यहां हमने क्या किया हमने cos sx तो इसको हमने a माना और इसको हमने b माना मलब s को हम पहले यूज करेंगे और इस x को हम बाद में यूज करेंगे sx को पहले यूज करेंगे x को हम बाद में यूज करेंगे तो देखें आप formula क्या होगा यह limit हमने same रख दी 1 upon 2 constant हमने बाहर लिग दिया cos a plus b तो s plus 1 x common ले लिया तो s plus 1 into x plus cos a minus b तो s minus 1 into x और into dx अब student यहां हमें integration करना है तो cos का integration होता है sin तो sin s plus 1 into x और x का coefficient s plus 1 है तो integration में जो है divide में आएगा आपका coefficient s plus 1 हमने same लिखा है plus इसके साथ भी student यही करेंगे sin s minus 1 into x divided by s minus 1 और limit आपकी 0 से a अब student limit put करते समय में ध्यान यह रखना है कि limit हमें रखनी है upper minus lower तो upper में limit आपकी a है और lower में limit आपकी 0 है तो upper minus lower जब आप करेंगे तो lower में आप x की जगे 0 रखेंगे तो sin 0 होगा यह भी sin 0 होगा और sin 0 की value क्या होती है 0 होती है मतलब lower limit plus पूरा का पूरा function आपका क्या हो रहा है 0 हो रहा है मतलब यहाँ केवल हमें upper limit रखनी है तो 1 upon 2 upper limit रखेंगे तो x की जगे आपको केवल a रखना है तो जहाँ x था हमने a रखा प्लस sin यहाँ x है तो यहाँ आपने a रखा minus lower limit रखोगे तो सारा function 0 हो जाएगा तो आपका answer जो रहेगा वो आपका answer यह होगा यह आपका required answer होगा तो I hope student आपको यह problem समझ आई होगी कि Fourier cosine transform का formula हमें problem में किस तरीके से apply करना है तो I am student एक most important problem हम और discuss करते है student second problem आपकी screen पर दी है find the Fourier cosine transform of fx is equal to this यह function दिया है जिसका Fourier cosine transform निकालना है तो student आप देखेंगे इस function में function की value x कब होगी जब आपकी limit 0 से 1 होगी और interval जब 1 से 2 होगा तो value होगी 2 minus x और x is greater than 2 होगा तो value होगी 0 x is greater than 2 का मतलब है कि limit 2 से infinite जब दी होगी तब function की value आपकी क्या होगी यहाँ 0 होगी तो आप student इस problem को हम यहाँ solve करते है तो solution का तरीका वही है since we know that by the definition of Fourier cosine transform यह हमने definition ली Fourier cosine transform की fcs is equal to sin of the integration limit 0 से infinite f of x cos sx dx यहाँ fx की जगे हमें यह सारी values put करनी है तो आप समझ गे होंगे कि इस integral को हमें 3 part में divide करना है एक part होगा 0 से 1 दूसरा होगा 1 से 2 और तीसरा होगा 2 से infinite तो यहाँ हमने देखो 0 से 1 किया 1 से 2 किया और 2 से infinite किया बाकी चीजें same है अब आप देखें 0 से 1 में function की value x है तो fx की जगे हमने x रखा तो x cos sx हो गया प्लस 1 से 2 में आप देखें 1 से 2 में function की value 2 minus x है तो हमने 2 minus x रखा into cos sx dx हो गया और 2 से infinite में value 0 है तो यह total term आपका क्या हो जाएगा 0 हो जाएगा इसका मतलब यह है student यहाँ हमें केवल यह 2 portion दो integral solve करने है और हमें आपका answer जो है यहाँ मिल जाएगा student इस integral को हम solve कर लेते हैं इस integral को पहले solve करेंगे तो x cos sx है तो x को हम first function लेंगे cos sx को हम second function लेंगे तो first function second का integration तो cos sx का integration होगा sin sx divided by s minus sin of the integration first का differentiation तो x first function है जिसका differentiation 1 होगा फिर second का integration होगा तो cos sx का integration होगा sin sx divided by s का whole dx और limit student आपको दिए है 0 से 1 तो यह तो integral हुगा इस portion का अब इस portion का हमें integral करना है तो first function हम मानेंगे 2 minus x को और second function हम मानेंगे cos sx को तो student लिखेंगे first function 2 minus x second का integration तो cos sx का integration होगा sin sx divided by s minus sign of the integration first का differentiation तो student यहाँ ध्यान से देखा है 2 minus x का differentiation करना है तो 2 का 0 होगा minus x का 1 होगा तो यहाँ से मिलेगा हमें minus 1 तो देखे यह हमने minus लिख दिया और cos sx second का हमें integration करना है तो sin sx divided by s का whole dx on limit आपकी हो जाएगी 1 से 2 और यह वाला portion तो आपका जो है यहाँ 0 हो चुका है अब student आगे भरते हैं और यह देखे 1 upon s x sin sx हमने सेम लिखा यहाँ फिर से integral करना है तो sin sx का integral होगा minus का cos sx divided by s तो यह s और integral का s मिलके s square हुआ minus आपका जो है plus हो गया क्योंकि sin sx का integral होगा minus cos sx तो यह cos sx लिखे दिया और limit आपकी 0 से 1 होगे यहाँ एक step हमने थोड़ा सा sort किया है अब student आगे देखें तो इसमें हमें का करना है 1 upon s 2 minus x sin sx सेम लिखा है minus अब देखें student यह minus और यह minus मिलके plus हुआ यह वाला minus यह वाला minus मिलके plus हुआ लेकिन जब sin sx का आप integral करोगे तो minus cos होगा तो ultimately यहाँ minus आएगा यह 1 upon s हमने बाहर लिया और जब sin sx का integral होगा तो cos sx divided by s आएगा तो s मिलके s square हो जाएगा into cos sx और limit हमने लिख दी 1 से 2 I hope यह integral आपको जो है clear हुआ होगा अब student आगे वरते हैं और हम यहाँ limit put कर रहे हैं तो देखें upper minus lower तो इसमें upper minus lower हम separate कर रहे हैं इसमें upper minus lower separate कर रहे हैं फिर इसमें upper minus lower करेंगे और then इसमें upper minus lower करेंगे clear student जिसमें confusion ना हो तो यहाँ student आप देखें कि हमने upper limit 1 रखी तो 1 upon s और x की जगे 1 रखा तो 1 और sin sx तो x की जगे 1 रखा तो sin s मिला और lower limit minus 0 रखोगे तो sin 0 यह x की जगे 0 रखोगे तो total term आपका क्या हो जाएगा 0 हो जाएगा तो यह तो यह वाला portion हो गया अब इस portion में हम limit रखेंगे तो 1 upon s square cos x की जगे हमने 1 रखा तो cos s आया minus lower limit जब आप 0 रखोगे तो cos 0 की value होती है 1 तो यहाँ से मिलेगा minus का 1 upon s square clear हुआ अब student इस portion में देखें आप second वाले portion में हम इस first portion का second portion में हम first portion पर पहले limit पुट कर रहे है तो student यहाँ upper minus lower करेंगे तो upper जैसे ही आप पुट करेंगे तो देखो x की जगे आपको limit रखनी है तो 2 minus 2 0 हो जाएगा और 0 का multiple इसमें होगा तो already 0 हो जाएगा clear है तो यह upper तो 0 होगा minus lower limit करेंगे तो 1 upon s और lower में 1 है तो 2 minus 1 करोगे तो 1 आएगा 1 upon s में 1 का multiple करोगे तो same रहेगा और sin s x x की जगे 1 रखना है तो यहाँ से निकल के आएगा sin s अब इसमें रखेंगे तो minus हमने बाहर लिया 1 upon s square और cos में limit रखना है तो cos 2 x 2 s हो जाएगा क्योंकि x की जगे 2 रखना है minus lower limit करेंगे तो 1 upon s square और x की जगे 1 रखोगे तो cos s आएगा क्लिए student चलिए आगे बढ़ते हैं और इनको जो है निकाल के रखने क्या क्या हमें मिला है तो देखो 1 upon s sin s मिला यहाँ से यहाँ से 1 upon s square cos s मिला minus का 1 upon s square मिला यहाँ से minus का 1 upon s sin s मिला यहाँ से minus का 1 upon s square cos 2 s मिला और यह minus minus मिलके plus 1 upon s square cos s मिला अब student इसमें देखें आप 1 upon s sin s से यह 1 upon s sin s cancel हो रहा है clear है बाकी की चीज़े सेम है तो हम सेम लिखेंगे लेकिन यहाँ हमें थोड़ा सा ध्यान यह रखना है कि यह यह वाला portion, यह वाला और यह वाला portion देखो सेम है 1 upon s square cos s और 1 upon s square cos s तो दोनों मिलके हो जाएंगे 2 upon s square cos s यह minus का 1 upon s square हमने सेम लिखा और यह minus का 1 upon s square cos 2 s हमने सेम लिखा अब s square यहाँ भी है divide में यहां भी है और यहां भी है तो हमने क्या किया minus का बन अपॉन S square यहां से common ले लिया तो यहां से आपको 1 मिला और यहां से देखें आप minus common ले लिया तो plus का cos 2 S मिला और यह plus था तो यह minus 2 cos S हो जाएगा तो यही आपका क्या होगा required fourier cosine transform होगा तो I hope student आपको यह समझा गया होगा कि अब problem किस तरीके से यहां deal करनी है तो student अब जो है बहुत ही most important problem हो आपके साथ discuss करेंगे problem थोड़ी सी lengthy जरूर है लेकिन बहुत important है किसी भी state की university हो वहाँ जो है exam में कई बार जो है इस problem को पूछा गया है तो आई यह student हम discuss कर लेते है problem third तो student problem third screen पर है find the Fourier cosine transform of e की पावर माइनस x square e की पावर माइनस x square आपको एक function दिया है जिसका आपको Fourier cosine transform निकाल लाएं तो student start करेंगे हम कहां से since we know that by the definition of fct Fourier cosine transform यह देखें definition है fcs is equal to sin of the integration 0 से infinite fx cos sx dx तो यह function of x आपको दिया है e की पावर माइनस x square तो हमने put किया और हमने इसको मान लिया equation number first यह equation थोड़ी से हमें ध्यान देनी है क्योंकि बहुत सारी equations हमने जो है इस problem में बना दी है student आप ध्यान से देखें कि now differentiation on both sides with respect to s हम यहाँ दोनों side क्या कर रहे है s के respect में differentiation कर रहे है और हम ऐसा मान रहा है कि fcs is equal to i तो इस fcs की जगे हम i put करेंगे और जो है इसको हम differentiate कर देंगे with respect to s clear है और fcs is equal to i जो हमने let किया इसको भी equation number second हमने यहाँ let कर लिया तो इस moment देखें इसकी जगे तो i रखेंगे और differentiation हो रहा है तो d over ds i होगा is equal to यह sin of the integration same रहेगा e की power minus x square same रहेगा क्योंकि x का term है और यह dx वी दो को x का term है तो same लिखेंगे केवल differentiation होगा cos sx का और cos का differentiation होता है minus sin sx और sx का होगा s के respect में तो क्या मिलेगा x मिलेगा क्योंकि x constant होगा और s का differentiation 1 होगा क्योंकि student आगे बढ़ते हैं तो यह i का जब differentiation करेंगे तो d i upon ds लिख सकते है is equal to यह minus हमने common लिया और 0 से infinite limit ली x e की power minus x square sin sx और dx अब student यह आपका जो है एक integral बन गया जिसको हमें क्या करना है student यहां solve करना है तो आए इस integral को हमें यहां क्या कर लेते हैं solve कर लेते तो इस integral में student sin sx को हमने first function लिया और x e की power minus x square को हमने second function लिया और इसको हम क्या कर रहा है integrate कर रहे है तो student integrate कैसे होगा ज़रा carefully देखें, यह minus हमने बाहर लिया, first function sin nx, second का integration, minus sin of the integration, first का differentiation, तो sin nx का differentiation होगा, cos sx, और sx का जवाब करोगे, x के respect में, तो s होगा, into second का integration, तो हमने second का integration यह same लिखा, का whole dx, किले student, यह हमने आपको cable, यहाँ limit में रखना भूल गया, तो zero से infinite आप क्या रख ले, limit भी रख ले, किले student, आगे बढ़ते हैं, और यहाँ जो है, एक integral यह find out करना है, एक integral आपको यह find out करना है, x, e की power minus x square का, तो यहाँ तो possible है नहीं, क्योंकि थोड़ा सा lengthy है, यहाँ भी first function और second function आपको use करना पर सकता है, है ना, तो मैं क्या कर रहा हूँ, student, यह side में देखो, now taking integration of x, e की power minus x square dx, इसको हम separately क्या कर रहे हैं, यहाँ, solve करके आपको दिखा रह होगा, तो x dx is equal to minus 1 upon 2 dt हो जाएगा, तो student, यहाँ जब put करेंगे, तो x dx की जगे तो हमने minus का 1 upon 2 dt रखा, और e की power minus x square, तो minus x square की जगे ती, और e की power t को आप integrate करेंगे, तो e की power t रहेगा, और minus का 1 upon 2 यह same आएगा, और हाँ, student, ध्यान यह रखना है, कि यहाँ, आप indefinite integral कर रहा हूँ, मैं separate कर रहा हूँ, separate करना है, क्योंकि यह definite है, इसमें तो limit लगी हुई है, अपनी चीतों से infinite, आप इसको यहाँ limit नहीं लगाओगे, तो यहाँ क्या होगी, limit आएगी, है ना, तो यहाँ इसलिए constant c आपका जो है, नहीं आएगा, यह चीज आपको clear हो गई होग मैंने इसको separately किया, क्योंकि यह solution हमारा जो आया, वो हम सीधा इसकी जगे क्या कर देंगे, put कर देंगे, तो देखें, student किस तरीके से हम यहाँ put कर रहे हैं, यह minus बाहर है, sin sx हमने यह लिखा, इसकी जगे हमने यह सारी value put कर दी, minus, यह s cos sx हमने same लिखा, और इस integral की जगे जो हमने solution अभी निकाला, देखो, उसको put कर दिया, into whole dx, और limit आपकी 0 से infinite है, है ना, तो अब आप आके देखें, minus, यह वाला minus और यह वाला minus मिलके plus हुआ, minus का अंदर multiple कर दिया, तो sin sx, e की power minus x square divided by 2, और limit 0 से infinite, अब देखो, limit मैंने इसकी भी separate कर दी, और इसकी भी मैं separate कर रहाँ, तो minus, यह वाला minus, और यह वाला minus मिलके plus हुआ, और इस minus का अंदर multiple करोगे, तो minus हो जाएगा, यह s upon 2 हमने बाहर लिग दिया, तो देखो, आपको integral के अंदर मिला है, 0 से infinite, cos sx, sorry, cos sx, e की power minus x square into dx, अब student जो है, आपको क्या करना है, यहाँ देखें, आप ध्यान से e की power minus x square, cos sx dx, by equation first and second, तो by equation first, equation first का मतलब यह है, कि जब हमने problem वहाँ, आपकी लिखी हुई थी, तो equation first जो है, मैं आपकी यहाँ लिख देता हूँ, equation first आपकी थी, i is equal to 0 से infinite, e की power minus x square, cos sx, into dx, यह थी आपकी student, equation number first, है ना, और second में हम fcs को लिख रहेते, i, clear है, तो यहाँ आप ध्यान से देखें कि यह वाला portion, e की power minus x square, cos sx, e की power minus square, cos sx, यह सेम है, मलब इसकी जगे हम क्या puts कर सकते है, i, तो यहाँ हमने student i put किया, तो minus का s upon 2 i होगा, अब यह 0 कहां से आया, 0 यहाँ से आया, कि जब आप infinite limit put करोगे, इसकी जगे तो e की power infinite जब रखोगे, तो 0 आएगा, minus lower limit रखोगे, तो sin 0 की value 0 होगी, मलब यह वाला पूरा portion आपका 0 होगा, और यह portion में minus s upon 2 सेम आएगा, और यह देखो, by equation first से, आपका integral मिल रहा है, जिसकी value i है, तो हमने यहाँ i लिख दिया, और यह di upon ds आपका left में चली रहा है, अब student यहाँ now using variable separable, मैं variable separate कर देता हूं, क्योंकि यहाँ i को i के साथ ले लेते हैं, और s को ds के साथ ले लेते हैं, तो di divided by i हो जाएगा, minus 1 upon 2s into ds हो जाएगा, अब आप जब integration करेंगे, तो 1 upon i का होगा, log i is equal to minus 1 upon 2s का हो जाएगा, s square upon 2 plus c, अब देखें, log i है, और i की value अगर हमां find out करना है, तो right side में सारे terms, जो है exponential में चले जाएगे, उसको हम लिख सकते हैं, e की power minus s square upon 4, क्योंकि यह 2, 2 जा क्या होगा, 4, plus constant आपका c, यहाँ देखें, c हमन इसलिए add किया, क्योंकि जब हमने integrating on both the side किया है, तो यह indefinite integral है, clear है, तो confuse मत होना, कि यहाँ के c में और यहाँ के c में, यह तो जो हमारा definite ही चल रहा था, वो तो हमने separate किया था, वात लग है, लेकिन वो आपका definite ही चल रहा था, अब देखें student, इस portion को हम इस तरीके से दिख दिया, अब देखें, यहाँ now let e की power, sorry, e की power c is equal to a, यह e की power c है, यह हमारा constant है, और इस constant को हमने एक नया constant माल लिया, capital A, इसमें कोई problem नहीं है, तो i is equal to e की power minus s square upon 4 into a, और इसको हमने माल लिया equation number है, अब student point हमारा यह है, कि जब हमें इसका answer देना है, तो आप समझ ग आपने constant add किया है, sorry, a, तो पहले हमें a की value find out करनी पड़ेगी, फिर a की value जब हम यहाँ put कर पाएंगे, तब हम आप से कह पाएंगे कि यह आपका क्या होगा, solution होगा, answer होगा, clear रहे, तो अब हमें value find out करना है यहाँ a की, तो अब देखते हैं किस तरीके से हम यहाँ value find out करे देखेंगे a की, तो student यहाँ नई screen पे हमने दो हो equation first आपका यहाँ note down करके रखा है, कि यह equation first थी, fcs equals 2, 0 is infinite, e की power minus x square cos x dx, fcs को मने i माना था, जिसको मने equation second कहा था, i is equal to, हमें result मिला, e की power minus x square divided by 4 into a, जिसको मने equation third माना, और यहाँ हम work कर रहे हैं for the value of a, तो अब student यह equation हमने केवल इसलिए लिखी हैं, कि confusion ना हो, बार-बार जो है हमें reverse ना जाना पड़े, तो सामने जो है, आपकी equations लिखी हैं, तो इनको देखके जो है, हम आगे का work जो है, easily कर सकते हैं, तो student यहाँ देखें, मैं क्या करने वाला हूँ, put s is equal to 0 in equation third, then we get, इस equation third में, अगर मैं s की ज हमाल लिए equation number 4, क्योंकि यहाँ हम value find out कर रहा है, एक ही, तो a is equal to i आया, या i is equal to a आया, तो देखें student, आगे, by equation first and second, equation first और second से, equation first हमारी थी ये, और second equation थी ये, तो fcs की जगे हम i रखेंगे, तो equation होगी, i is equal to 0 से infinite, e की power minus x square, cos sx dx, जिसको हमने माना equation number 5, अब देखें student, य यहाँ जो है, हम क्या कर रहे है, s is equal to, फिर 0 put कर रहे है, s equal to 0 put करेंगे, तो यहाँ से हमें फिर i की value मिलेगी, देखो, s equal to 0 put करेंगे, तो cos 0 की value 1 होगी, तो यहाँ आपको मिलेगा e की power minus x square into dx, clear है, अब इस integral को हमें solve करना है, तो हम क्या कर रहे है, x square की जगे t मान लेते ह है, जब x square t होगा, तो x equal to root t हो जाएगा, differentiation करेंगे, तो 2x dx is equal to dt होगा, और dx is equal to dt divided by 2x होगा, तो dx is equal to होजागा, dt divided by 2, और x की जगे हम लिख सकते हैं, root t, क्योंकि यह जो है, हमने क्या कर दिया, यहाँ, let कर लिए, तो x का function हमने, sorry, change कर दिया, t में, तो इस वे आप ध्य infinite रखोगे, तो t भी क्या आएगा, infinite आएगा, तो limit आपकी सेम रहेंगी, अब यहाँ देखो, e की power minus t, क्योंकि x square की जगे t रखा, तो e की power minus t, dx की जगे dt divided by 2 root t रखा, यह सेम लिख दिया, अब यह 1 upon 2 हमने बाहर लिया, 0 से infinite limit लिए, e की power minus t, और root t को हम लिख सकते है, t की power half, और t की power half जब उपर जाएगी, तो हम लिख सकते है, t की power minus half into dt, कि लिए student, अब आप ध्यान से देखें, कि i is equal to 1 upon 2 e की power minus t, और t की power minus half, आपको हम लिख सकते है, 1 upon half, मतलब 1 बटा 2 minus 1, तो इसको जब आप minus करेंगे, तो minus का 1 बटा 2 आएगा, तो instrument ऐसा हम क्यों करने वा function का, और gamma function आपने, sorry, पढ़ रखें, since we know that, why the gamma function, gamma function होता है, gamma function n is equal to sign of the integration limit is infinite e की power minus x, x की power n minus 1 into dx, तो देखें, e की power minus x ये लिखा है, और x की power n minus 1 ये लिखा है, तो इसकी value होती है, gamma function n, तो अगर हम पात करें, तो इसकी value हो जाएगी, gamma function 1 upon 2, क्योंकि n कीज़े के क्या अपान 2, तो i is equal to हमें मिला 1 upon 2 into gamma function 1 upon 2, और जब आपने gamma function पढ़ रखा है, तो वहाँ आपने एक relation पढ़ा होगा, कि gamma function 1 upon 2 की value होती है, under root pi, gamma function 1 upon 2 की value होती है, under root pi, तो हमने gamma function 1 upon 2 की जगे रख दिया value, under root pi, तो under root pi upon 2 हमें मिला i की value, जो की होगी हमारी equation number 6, अब में हम आपको दिखाते हैं, कि किस तरीके से जो है, हमें आगे problem अपनी क्या करनी है, solve करनी है, तो student इसको आप ध्यान से देखेंगे, sorry, तो यह equation 6 हो गई, अब आप देखे, equation 4 और equation 6, equation 4 में i is equal to a है, equation 6 में i is equal to root pi divided by 2 है, तो इसका मतलब यह है कि a is equal to आपको क्या मिलेगा, root pi divided by 2, तो a की value student आपको मिल गई, root pi divided by 2, और इस a की value आप put कर देंगे, equation number किस में, third में, और equation number third में आपको फिर से बता देता हूँ, equation third आपकी थी, i is equal to e की power minus s square divided by 4 into a, क्योंकि इसी के लिए तो हम work कर रहे थे, इस a की value के लिए, तो a की value हम क्या करेंगे, यहाँ put कर देंगे, तो a की value जब put करेंगे, तो i is equal to e की power minus s square divided by 4, और a की जगे हमने रखा root pi divided by 2, तो student fc, equation second में हमने कहा था कि fcs को हमने i let किया था तो i की जगे हमने बापिस से fcs रखा, is equal to root pi divided by 2, e की power minus s square divided by 4, तो instrument यह हमारा क्या होगा, यहाँ final answer होगा, तो यह problem थोड़ी lengthy थी, और इसमें बहुत सारी concept हमने यहाँ use किये, तो instrument यह बहुत ही most important problem है, आप एक बार reverse करके, इस problem को जरूर देखें, और फिर भी आपको comments box में पूछें, आप हमें email कर सकते हैं, और whatsapp भी कर सकते हैं, लेकिन answer थोड़े से delay हो सकते हैं, जबाब आपको whatsapp पे देने में, या email पे देने पे थोड़ा सा delay हो सकता है, और आपकी problem जरूर सॉल्व हो जाएगी, खिला स्टुरें, तो i hope student आपको यह video पसंद आया होगा वीडियो अगर पसंद आ रहा है, तो वीडियो को like जरूर करें, चैनल को subscribe करें, और अपने दोस्तों के साथ share जरूर करें, next वीडियो में student हो सकता है कुछ problems हम आपसे discuss करें, otherwise हमें कुछ sign और cosign transform की mix problem आपसे discuss करनी है, वो problem discuss करेंगे, इसके बाद जो है sign, transform और cosign, transform की of mathematics, thank you guys.